नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तोषांशु पांडे और हमारी चर्चा का विषय क्या है, विद्युत विभव एवं धारिता। मैं आप लोगों को सबसे पहले बता दूं कि आज हमार, हमारी जो चर्चा हो रही है इसका मुख्य विषय ये है कि हम कर रहे हैं रिवीजन। कैसे रिवीजन कर रहे हैं? कक्षा 12वीं की जो भौतिकी परीक्षा होने वाली है उसके लिए अभीप्सा की ओर से cgboard का एग्जाम सीरीज चल रहा है। हमारे एप्लीकेशन में इस सीरीज का नाम क्या है? एग्जाम सीरीज मिशन 2023। हो सकता है कि आपको यूट्यूब में भी ये सीरीज़ इसी नाम से दिखाई दे। अगर आप हमारे एप्लीकेशन में आकर जो है, आ, ये वीडियोस देख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं माइंड मैप और शॉर्ट नोट्स और वन टू वन मेंटरशिप, जिससे जो है आप लोगों को एग्ज़ाम की पूरी तैयारी और उसके बावजूद भी अपने भविष्य को देखने के लिए आ, बहुत ज़्यादा सहयोग मिलने वाला है। लेकिन यदि आप ये यूट्यूब में देख रहे हैं वीडियो तो आपका काम ये है कि आपको सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, और अगर आपने डायरेक्ट यही वीडियो देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाएं और जो शुरुआत से जहां से ब्लूटूथ का डिस्कशन चालू होता है वहां से ये वीडियोस देखना चालू करें, क्योंकि अभीप्सा जो है आप लोगों की पूरी तैयारी एग्जाम के हिसाब से आप लोगों को ये वीडियोस प्रोवाइड कर रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज की हमारी चर्चा का विषय है स्थिर वैद्युतिकी। स्थिर वैद्युतिकी हम लोगों ने पढ़ लिया है। हमारी चर्चा का विषय होने वाला है विद्युत विभव एवं धारिता। तो विद्युत विभव एवं धारिता के लिए हम सबसे पहले बात करेंगे कि बल क्या होते हैं और कितने प्रकार के होते हैं। वैसे तो हम लोगों ने कक्षा 11वीं में ये चीज़ें पढ़ी हुई हैं, लेकिन फिर भी जो है एक बार हम बात करते हैं कि संरक्षित तथा असंरक्षित बल क्या होते हैं। संरक्षित बल वे बल हैं जिन जो जो है, जिन जिनके द्वारा किया गया कार्य किस बात पर निर्भर नहीं करता, जिनके द्वारा किया गया कार्य पथ की लंब मतलब पथ के ऊपर निर्भर नहीं करता, यह सिर्फ प्रारंभिक और अंतिम बिंदु के बीच में हुए विस्थापन पर निर्भर करता है। इसके उदाहरण क्या-क्या हैं? गुरुत्वाकर्षण है, उसके बाद में चुंबकीय बल है और स्थिर विद्युत बल है। तो ये तीनों इस प्रकार के बल हैं जिनके द्वारा किया गया कार्य वो जो है किस बात पर निर्भर करता है, कुल विस्थापन के बारे में निर्भर करता है। इसका मतलब यह है कि यदि आपने बिंदु ए से जो है बल लगाकर विस्थापन करना शुरू किया और यदि आपकी अंतिम बिंदु भी बिंदु ए ही है तो विस्थापन शून्य हो जाने के कारण इसके द्वारा किया गया कुल कार्य कैसा होगा, शून्य होगा, या हम कैसे कहते हैं कि ऊर्जा का मान संरक्षित मिलेगा। लेकिन इसके उलट जो है दूसरे प्रकार का बल है, जैसे कि घर्षण है, और इस प्रकार के बल के साथ में क्या होता है कि इनके द्वारा किया गया कार्य पथ पर निर्भर करता है, यह विस्थापन पर निर्भर नहीं करता। इसका मतलब यह है कि यदि हम लोगों ने बिलासपुर से गाड़ी चलाना शुरू किया और हम अगर रायपुर पहुंच जाते हैं तो इस समय में भी आपने पेट्रोल डलाया, आपने 200 रुपये पेट्रोल में डाले, और उसके बाद में जब आप रायपुर से वापस जो है बिलासपुर जा रहे होंगे तब भी आपको तेल डलाना पड़ेगा, मतलब यहाँ पर ऊर्जा का मान संरक्षित नहीं है। इसका कारण क्या है कि घर्षण जो है वो एक संरक्षित बल नहीं है, बल्कि वो असंरक्षित बल है। और हम जब गति कर रहे होते हैं सड़क में तो हम घर्षण के विरुद्ध ही गति करते हैं। अब ये बात समझ लेने के बाद में अगली बात क्या है, विद्युत विभव के बारे में हम बात करते हैं। विद्युत विभव होता क्या है, तो हम लोगों ने क्या देखा है कि आ, हमारे पास में एक सूत्र है भैया, कूलम ने ये जो है सूत्र दिया था और ये कहता है कि के क्यू वन क्यू टू बटा आर का वर्ग, ये जो है कुल मिला के विद्युत स्थिर विद्युत बल का जो है मान हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। अब किसी भी बल द्वारा किए, उस बल की दिशा में किए गए विस्थापन से हम जो है क्या निकाल सकते हैं, हम जो है कुल मिला के इससे जो है कार्य की गणना कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है फिर क्या हो जाएगा, कुल मिला के जो है जो कार्य किया जाता है वो हमको मिलेगा के क्यू वन क्यू टू बटा आर का वर्ग, और कुल विस्थापन यदि आर हो या डी आर हो तो यहाँ से हमको डी डब्ल्यू का मान मिल जाता है। यदि हम जो है यहाँ पर डी डब्ल्यू को जो है कुल मिला के कार्य की गणना करने के लिए इंटीग्रेट करते हैं, यानी कि समाकलन करते हैं, तो यहाँ पर भी हमको समाकलन करना पड़ेगा और हमको यहाँ पर उत्तर मिलेगा के क्यू वन क्यू टू बटा आर, क्योंकि यहाँ पर डी आर से जो है समाकलन क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोगों ने जो है ये सारी चीज़ें तो देख ली कि हमको जो है कुल मिला के आ, कुल मिला के किया गया कार्य कितना मिल रहा है। इसके आगे की चर्चा का विषय ये है कि हम विद्युत विभव किसे कहते हैं। प्रति एकांक आवेश द्वारा किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है। और इसका जो है आ, इसका इसको जो है अगर हम इसकी इकाई निकालना चाहें तो ये हो जाएगा जूल प्रति कूलम, जूल प्रति कूलम, या इसी को जो है हम और क्या बोल सकते हैं, इसको हम वोल्ट बोल सकते हैं। तो ये आपको पता चल गया। ठीक है, तो विद्युत विभव के बारे में एक बार फिर से हम बात करते हैं। प्रति एकांक आवेश द्वारा किया गया कार्य क्या कहलाता है, विद्युत विभव कहलाता है। कुल मिला के कार्य को विद्युत पोटेंशियल एनर्जी मतलब स्थितिज ऊर्जा जो है यहाँ यहाँ पर की कुल ऊर्जा को हम स्थितिज ऊर्जा भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, तो ये ये बातें हम लोगों ने सीखी हैं। अब इसके आगे की बात क्या है, देखिए हम लोगों ने देखा कि कुल छोटा सा किया गया कार्य वो जो है डी वी बराबर डब्ल्यू बराबर एफ डॉट डी एस, और यहाँ से हम लोगों ने जो है स्थितिज ऊर्जा का जो है ये सूत्र निकाला, हमको जो है कुल मिला के किया गया कार्य पता चला। प्रति एकांक आवेश द्वारा किया गया कार्य वो विद्युत विभव होता है, और हम लोगों ने इसकी इकाई क्या निकाली, इसकी इकाई होती है वोल्ट। अच्छा, विमा की बात करते हैं तो विमा के लिए जो है हम पहले कार्य की विमा निकाल लेते हैं, जो कि होता है एम एल का वर्ग और टी का टी की घात ऋण दो, और आवेश का जो है जो विमा होती है वो होता है एम्पियर सेकंड, यानी कि एम्पियर और यहाँ पर टी। तो इस तरीके से इसकी कुल विमा हो जाएगी एम एल का वर्ग टी की घात ऋण तीन ए की घात ऋण एक, और ये जो है कुल मिला के विद्युत विभव का जो है विमा हो गई। आगे बढ़ेंगे, बिंदु आवेश के लिए स्थितिज ऊर्जा अगर हम निकालना चाहें तो हम यहाँ पर कल्पना करते हैं कि यह एक स्रोत आवेश है Q, और इससे कुछ दूरी R पर हम लोगों ने कुछ दूरी R पर हम लोगों ने एक बिंदु A रखा हुआ है, और इस बिंदु A पर जो है हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने बिंदु B से A तक जो है कुछ विस्थापन किया। इस विस्थापन का नाम dl रख लेते हैं। अब इस विस्थापन के लिए जो है हम क्या करेंगे, इस विस्थापन के लिए बल की गणना करने के लिए हम लोगों ने अभी अभी देखा था, तो dW का मान हो जाएगा, dW का मान हो जाएगा F into D L, और यहाँ पर F का मान हो जाता है K Q one Q two बटा आर का वर्ग, और यहाँ पर इंटीग्रेशन dl हो जाएगा। और ये dl जो है यदि इस मतलब इस कुल विस्थापन की जो है लंबाई r हम मान लें तो हमको जो है v का मान क्या मिल जाता है, K Q one Q two बटा आर। इस तरीके से जो है हम लोगों ने एक इस, आ, एक बिंदु आवेश के लिए जो है विद्युत विभव की गणना कर ली। अब हमको यहाँ पर समझने वाली बात क्या है कि भाई यहाँ पर कार्य किसके द्वारा किया जा रहा है। आप देखिए कि विद्युत जो स्थिर विद्युत बल है उसकी दिशा जो है यहाँ पर प्रतिकर्षण वाली होगी, क्योंकि हम लोगों ने अपना टेस्ट आवेश यानी प्रेक्षण आवेश हमेशा धनात्मक लेने की ठानी हुई है। अब जो है यहाँ पर स्थिर विद्युत बल जो है इस दिशा में है, क्या आप जो है किए गए कार्य की गणना कैसे करेंगे? बाह्य बल द्वारा किए गए कार्य की गणना करने के लिए आपने एक धनात्मक आवेश को इस क्षेत्र में यहां से धक्का देना शुरू किया और यहां तक विस्थापन किया, तो बाह्य बल द्वारा किया गया कार्य वो जो है स्थिर विद्युत विभव सॉरी स्थिर विद्युत बल की दिशा के विपरीत दिशा में होगा, और इसलिए जो है हमको अगर इसके हिसाब से गणना करनी है तो हमको एक ऋणात्मक आवेश मिलेगा, आ, मतलब ऋणात्मक चिन्ह मिलेगा। तो ऋण के क्यू वन क्यू टू बटा आर, ये जो है विद्युत विभव का मान मिलेगा हमको, और ये ऋणात्मक है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में विस्थापन करके और जो है यहाँ पर कार्य की गणना की है। ये यहाँ ऋणात्मक दिख रहा है क्योंकि ये इसके द्वारा की इस स्थिर विद्युत बल के द्वारा किए गए कार्य के विपरीत दिशा में है। यदि हम बाह्य बल के द्वारा किए गए कार्य की दिशा देखेंगे तो हमको ये धनात्मक राशि मिलेगी। अब यहीं से जो है हमको ये भी समझ में आएगा कि विद्युत विभव किस स्थिति में धनात्मक और ऋणात्मक होता है। यदि यहाँ पर धनात्मक आवेश है और यदि हम विस्थापन उसी दिशा में कर रहे हों जहाँ पर विभव का मान बढ़ रहा होगा, तो इससे क्या होगा कि जैसे जैसे हम पास आते जाएंगे हमारे द्वारा किया गया कार्य उस पोजीशन के लिए, उस स्थिति के लिए पोटेंशियल एनर्जी यानी कि स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होता जाएगा। इस प्रकार से यदि धनात्मक आवेश की ओर प्रेक्षण धनात्मक आवेश को धक्का दिया जाए तो वहां पर विद्युत विभव धनात्मक होगा। यदि वो ऋणात्मक आवेश होता तो यहाँ पर प्रतिकर्षण की बजाय आकर्षण का बल लगता और ये जो है कार्य खुद ब खुद कौन कर रहा होता, ये जो है स्थिर विद्युत बल ही कर रहा होता। इसलिए यदि वहां पर हम ऋणात्मक आवेश लें तो ये जो है आकर्षण का बल बन जाएगा और हमारे द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या देखते हैं कि यदि एक से ज्यादा जो है आवेश हमें दिखाई दें तो हमारे पास में एक सिद्धांत है और वो है अध्यारोपण का सिद्धांत। अध्यारोपण का सिद्धांत। और अध्यारोपण का सिद्धांत क्या बोलता है? अध्यारोपण सिद्धांत के दो सूत्र हैं। पहला कि किन्हीं भी दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल, जैसे कि ये वाला आवेश और ये वाला आवेश, इन दोनों के मध्य लगने वाला बल किसी भी तीसरे आवेश की उपस्थिति से अप्रभावित रहता है। पहली बात ये। और दूसरी बात क्या कि यदि एक से अधिक आवेश मिलकर किसी आवेश पर बल लगा रहे हों तो जो कुल मिला के जो बल लगता है वो सभी बलों का सदिश योग होता है। अब इस तरीके से जो है हम लोगों ने एक सूत्र देखा था और वो था ई नेट बराबर ई नेट बराबर ई वन धन ई टू धन ई थ्री और इसी तरीके से डॉट डॉट डॉट। तो अब जो है यदि हम विद्युत विभव के बारे में बात करेंगे तो विद्युत विभव क्योंकि स्वयं जो है कैसी राशि है, अदिश राशि है, इसलिए हम विद्युत विभव को इस तरीके से जोड़ सकते हैं, वी नेट बराबर वी वन धन वी टू धन वी थ्री और इसी प्रकार से और भी आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। लेकिन यहाँ पर एक विशेष बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि क्योंकि जो है विद्युत विभव एक अदिश राशि है तो हम इसे सीधा जोड़ सकते हैं, लेकिन इनके भी दो प्रकार होते हैं, एक धनात्मक विभव और एक ऋणात्मक विभव, तो हमें इन्हें चिन्हों के साथ में जोड़ना पड़ेगा। बस इतनी सी बात है। अब बढ़ते हैं हम आगे, विद्युत विभव को प्रभावित करने प्रभावित करने वाले का क्या क्या कारक हो सकते हैं। तो देखिए हम ध्यान से देखेंगे तो भाई हमको सूत्र ही पता है one by four pi epsilon naught, और यहाँ पर क्यू वन क्यू टू नहीं, क्यू वन क्यू टू नहीं, केवल ये तो प्रति एकांक आवेश है ना, तो Q one divided by R, ये विद्युत विभव का मान है, ठीक है। और यहाँ पर जो है हम देखते हैं कि भाई ये किन कारकों, पहले तो ये है कि आवेश की मात्रा पर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब हम बोल सकते हैं कि V जो है आवेश आवेश की मात्रा से समानुपाती होता है, ठीक है। फिर जो है चालक का क्षेत्रफल, भाई हम क्या देख रहे हैं कि जितना ज़्यादा चाहे हमारा चालक जितना बड़ा होगा, हम जितना भी आवेश डालें उसमें जो है आवेश का घनत्व कम होता जाएगा। इस प्रकार से जितने ज़्यादा क्षेत्रफल में जो है हम ये करना चाहें उतना हमें क्या होगा, विद्युत विभव की मात्रा कम मिलेगी। इसके बाद में आवेशित चालक के समीप अगर अन्य चालक की उपस्थिति हो, जैसे कि हम लोगों ने इस चालक पर जो है धनात्मक आवेशों को डालने का प्रयास किया। अब आप समझने की कोशिश करें कि जैसे ही हम अनंत से खींचकर कोई आवेश यहाँ लाकर डालते हैं उसके लिए हमें कुछ कार्य करना पड़ता है और वो ही कार्य इस चालक की इस चालक का जो है विद्युत विभव बन के इसमें सुरक्षित रहता है। अब क्या होगा कि यदि इसके बगल में मैं एक ऋणात्मक आवेशित जो है पिंड रख दूं तो या धनात्मक आवेशित पिंड रख दूं, अभी ले लेते हैं ऋणात्मक आवेशित पिंड, तो इसकी उपस्थिति के कारण जो है अब यहाँ पर इस प्रेक्षण आवेश या बाह्य आवेश को दो प्रकार के बलों का सामना करना पड़ेगा। पहला है वो धनात्मक आवेश के कारण प्रतिकर्षण और दूसरा इस ऋणात्मक आवेश के कारण आकर्षण। और इसकी उपस्थिति के कारण इसमें प्रति एकांक आवेश किए गए कार्य की जो मात्रा है वो कम हो जाएगी और इस प्रकार से हम जो है यहाँ पर अधिक विभव प्राप्त करने में सक्षम हो जाएंगे। इसके बाद में हम बात करते हैं कि चालक के परितः माध्यम की क्या बात है। मान लेते हैं कि आपके पास में एक चालक है और इस चालक में जो है आप धनात्मक आवेश भरते जा रहे हैं। अब दूर दूर से आप खींच खींच के बहुत सारा कार्य करके यहाँ पर धनात्मक आवेश लाते हैं। एक स्थिति ऐसी आएगी कि इसमें जो है धनात्मक आवेशों की संख्या या मात्रा इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि ये आसपास के परावैद्युत माध्यम को तोड़कर और उसमें जो है विद्युत धारा का प्रवाह कर देंगे। ऐसी स्थिति में माध्यम बाहर का जितना ज़्यादा परावैद्युतांक वाला होगा उतना जो है ज़्यादा इसमें विभव की मात्रा बढ़ाई जा सकती है। आगे बढ़ेंगे, समविभव पृष्ठ क्या होता है हम इस बारे में जानते हैं। समविभव पृष्ठ एक, जैसे कि हम लोगों ने एक उदाहरण देखा है कि ये कैरम बोर्ड है और इसमें जो है जब हम गोटियों से खेल रहे होते हैं, मान लिया जाए कि कोई एक सिरा जो है वो थोड़ा ढलान लिए हुए है या थोड़ा धंसा हुआ है, ऐसी स्थिति में क्या होगा कि आपको खेलने में मज़ा इसलिए नहीं आएगा क्योंकि हमारी गोटियाँ प्राकृतिक तौर पर एक एक और आकर्षित हो रही होंगी। तो हम कैरम कैसे खेलते हैं? पूरे के पूरे सारे पृष्ठ को एकदम समतल करके। उसी प्रकार से समविभव पृष्ठ एक ऐसा पृष्ठ है जिस पर प्रत्येक बिंदु में जो है विद्युत विभव की जो मात्रा है वो बिल्कुल एक समान होती है। दूसरा कि यदि हम जो है किसी भी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जो है आवेश को का विस्थापन कर रहे होते हैं तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि इस विस्थापन में किए गए कार्य की मात्रा शून्य होती है, क्योंकि सभी जगह विद्युत विभव का मान एक जैसा है, इसलिए विस्थापन के लिए कोई भी कार्य नहीं करना पड़ता है। तो मुझे ऐसी उम्मीद है कि आपको जो है ये बात समझ में आई होगी। हम आगे बढ़ सकते हैं। आगे देखिए समविभव पृष्ठ के क्या-क्या गुण हो सकते हैं। पहला है पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विभव समान होता है। मतलब अभी अभी हम लोगों ने बोला कि हर एक बिंदु पर विभव समान होगा और क्योंकि विभव समान है इसलिए उनके द्वारा किया गया कार्य कैसा होगा, शून्य होगा। किए गए कार्य को शून्य करने के बाद में जो है अब हम क्या देखते हैं कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं समविभव पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर लंबवत होती हैं। मतलब यदि हम लोगों ने ये समविभव पृष्ठ की कल्पना की तो इसमें से गुजरने वाले प्रत्येक विद्युत क्षेत्र रेखाओं का जो है की दिशा वो कैसी होगी? क्षेत्र से क्षेत्रफल से लंबवत होगी। अब जो है यहाँ पर क्या बोल रहा है, किसी विद्युत चालक का पृष्ठ सदैव समविभव पृष्ठ होता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि विद्युत चालक के पास में ये विशेष गुणधर्म है कि उनमें जो आवेश हम डालते हैं वह सभी बिंदुओं पर, उसके जो है सतह के सभी बिंदुओं पर एक समान रूप से वितरित हो जाते हैं। जब आवेशों का घनत्व एक जैसा होगा तो वहाँ पर जो है हमेशा हमको आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किसी भी प्रकार के कार्य करने की आवश्यकता नहीं होगी। और इस तरीके से हम देख सकते हैं कि चालक का पृष्ठ हमेशा कैसा होगा, समविभव पृष्ठ होगा। अब दूसरी बात यह है कि अगर वो जो है समविभव पृष्ठों में अगर एक समविभव पृष्ठ किसी दूसरे समविभव पृष्ठ को इस तरीके से काटेगा, तो जैसे कि हम लोगों ने पिछले अध्याय में पढ़ा था कि वहां पर एक साथ दो विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद नहीं कर सकती। उसका कारण ये है कि एक ही बिंदु पर दो अलग-अलग विद्युत क्षेत्र दिखाई देने लगेंगे। उसी प्रकार से एक समविभव पृष्ठ यदि दूसरे समविभव पृष्ठ को काटेगा तो उनमें जो है अलग-अलग विभव का मान हमें प्राप्त हो सकता है, और ये भी जो है बहुत मतलब अजीब बात होगी। इसलिए समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी नहीं काटते। ये गुण देखने के बाद में हम लोगों ने समविभव पृष्ठ में जो है विद्युत क्षेत्र की दिशा के बारे में बात करना शुरू किया। अब आप देखिए कि ये एक समविभव पृष्ठ है, ये एक समविभव पृष्ठ है और ये दूसरा समविभव पृष्ठ है। हमको दिखाई दे रहा है कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं इस प्रकार से समविभव पृष्ठ को प्रतिच्छेद करके आगे बढ़ रही हैं। मैंने यदि कहा कि ये चार वोल्ट और ये तीन वोल्ट का जो है क्षेत्र है, तो आपको अब क्या दिखाई दे रहा है कि अगर मैं यहाँ पर डेल्टा वी निकालूं, तो अगर मैं डेल्टा वी निकालता हूँ तो यहाँ पर जो है डेल्टा वी जो है V two minus V one मतलब चार ऋण तीन हो जाएगा, और इस प्रकार से हमको ऋणात्मक एक दिखाई देता है। जब हम लोगों ने विद्युत विभव का क्षेत्र देखा था तो बाह्य कार्य कारक द्वारा किए गए, मतलब हमको यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की दिशा दिखाई दे रही है कि जाहिर सी बात है आपको अपना स्रोत आवेश इधर दिखाई देगा, तभी जो है यहाँ पर ज़्यादा और यहाँ पर कम विद्युत विभव है। इसी चीज़ को हम लोगों ने विभव प्रवणता के नाम से भी जो है जाना है। ठीक है, तो विभव प्रवणता क्या होती है मैं आपको बता दूं, वैसे इसका हम एक बार और जिक्र करेंगे। विभव प्रवणता फाई बराबर ये जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए होता है, और ये होता है डीवी बटा डीएल। अब ये डीएल क्या है, इन दोनों के बीच की दूरी है, ये वाली दूरी है, और यहाँ पर जो है जितनी भी दूरी होगी दोनों आवेशों के बीच में, इस हिसाब से जो है हम ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहाँ पर कितनी होगी। और इसके साथ साथ हम ये भी जान सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या है। आप यहाँ पर बड़े आसानी से जो है इस तरीके से तीर लगा सकते हैं। आप क्या देखेंगे कि जिधर अधिक विद्युत विभव है वहां से कम विद्युत विभव की ओर जो है आपको तीर दिखाई देंगे, या इसके ऋणात्मक होने का मतलब ये है कि ये यहाँ पर विद्युत विभव के मान में परिवर्तन विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत दिशा में होता है। अगर आप आगे बढ़ रहे होंगे तो विद्युत क्षेत्र रेखाओं की दिशा में तो आपको विभव कम होता हुआ, या उसकी विपरीत दिशा में बढ़ेंगे तो विभव बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो हम लोगों ने आ, कुछ फंडामेंटल बातें की हैं। ये एक फास्ट ट्रैक रिवीजन सीरीज है और इसमें जो है हम इसी प्रकार से जल्दी जल्दी कोर्स को निपटाने का प्रयत्न कर रहे होंगे। तो अगले वीडियो में आप कुछ और महत्वपूर्ण बातें सीखेंगे। अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने शिक्षकों का, अपने टीचर्स का उत्साहवर्धन करें। तो आप वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों को बताने से आपको बहुत फायदा होने वाला है, इसलिए अपने दोस्तों के साथ भी ये चैनल शेयर करें। मिलेंगे हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।